It's up to you to जज। और पार्शियल व्यू मिलता है ढोम लेक का। And then I think we have dhokla and this is their spa. के यहाँ पे मतलब दुनिया कहाँ का कहाँ गया है, लेकिन इस होटल तो ये है यहाँ का सबसे खूबसूरत एरिया और यहाँ से ये ब्यूटीफुल व्यू।
स्वागत है आपका और एक नए ट्रैवल वीडियो में, और आज हम देखेंगे review of our stay at Ravine Hotel Panchgani. ये जो पॉइंट है ये एंट्री पॉइंट है Panchgani का और यहाँ पे आपसे लिए जाते हैं hundred rupees as an entry fee. इस पॉइंट के बाद कुछ ही देर में आता है आपका ravine hotel, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको शहर के भीड़ में नहीं फंसना पड़ता, specially on the checking in day. इस होटल से Panchgani के कुछ पॉइंट्स नज़दीक है, सो वो एक अच्छी बात है। हम यहाँ मुंबई से आए हैं और way to this particular hotel is pretty straightforward with or without Google Maps. रास्ते में प्रसिद्ध वाई गणेश मंदिर है, तो वहाँ दर्शन करके भी आप दोपहर में चेक इन कर सकते हो। फ़िलहाल हम होटल के पार्किंग एरिया में आ गए हैं और यहाँ से शुरू करते हैं अपना review.
एज़ यूजुअल होटल के review की शुरुआत हम करते हैं पार्किंग एरिया से, जो कि मेरा फेवरेट पार्ट है और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी, because अच्छी पार्किंग होना काफ़ी ज़रूरी है। And this is their parking area, huge parking area. काफ़ी गाड़ियाँ यहाँ पे आराम से पार्क हो सकती है, वो भी अच्छी खासी स्पेस छोड़ के। And this is their sheltered parking area, limited है बट ओपन पार्किंग बहुत है। और मौसम काफ़ी सुहाना है, हल्की सी बारिश होके गई है और शाम के बजे है चार। हमने जस्ट चेक इन किया है और होपफुली अच्छा सनसेट आज देखने मिले। Let's see. All right, so आज का दिन काफ़ी अच्छे नोट पे एंड हो रहा है। काफ़ी सुंदर सनसेट देखने मिला फॉर श्योर। होपफुली आपको भी अच्छा लगा हो। और I think काफ़ी दिनों के बाद इतना बढ़िया सनसेट देखा मैंने। होटल भी जो है हमने एकदम रैंडमली बुक किया, कोई ऐसे ज़्यादा आर एन डी वगैरह नहीं किया, ज़्यादा रिसर्च नहीं किया। तो जो पहले सजेस्ट किया मेक माई ट्रिप ने, उसमें से हमने सिलेक्ट किया। मैं इतना होपफुल नहीं था, but to my surprise it's quite nice. इसका review डिटेल में तो आएगा ही, but this is I mean kind of a good location. और जो आप व्यू देख रहे हो रूम से वो तो मतलब एकदम अप्रिशिएट करने जैसा है। And check in process was very quick. तो इसके बारे में मैं थोड़ा बोलना चाहता हूँ कि इनका जो फॉलोअप है या जो प्रोसेस है कि आपने इनके पास बुकिंग कर दिया तब से लेके अभी तक it's like they are treating you as their guest, which is nice. तो जैसे कि मेक माई ट्रिप से जैसे मैंने बुक किया, तुरंत व्हाट्सएप आया इनकी तरफ से कि आपका बुकिंग कंफर्म्ड है, और इन्होंने एक पोर्टल भी बनाया हुआ है जिसका लॉगिन और पासवर्ड दिया गया। उसके अंदर आपका चेक इन कंफर्मेशन, एड्रेस वगैरह पहले से ही डाल के रख सकते थे, आधार कार्ड नंबर वगैरह। तो वो प्रोसेस मैंने ऑलरेडी किया हुआ था। तो जब मैं यहाँ पे पहुँचा इन्होंने एक फॉर्म फिल करने दिया which is a standard process, और हमारा आईडी प्रूफ मांगे and within I think one or two minutes check in was done. और uh, हम लोग को हमारा रूम मिल गया और विद इन लाइक थ्री और फोर मिनट्स हम लोग रूम के अंदर थे विद this beautiful view. तो ये प्रोसेस काफ़ी बढ़िया लगा, um, ज़्यादा वेट वगैरह करना नहीं पड़ा, सो which was nice. हम लोग ऑलरेडी लंच करके आए थे तो यहाँ पे लंच नहीं किया। ऑल राइट, तो अभी लेते हैं पॉज और मिलते हैं ब्रेक के बाद।
Good morning folks, day two in Panchgani. सुबह के बजे है साढ़े छः and I just got up and all because of ये पंछियों के आवाज़। इतने सारे पंछी है, मज़ा ही आ गया। और ये है कुछ सुंदर सा view. Everything is covered with fog right now. All right, so this is what we have in breakfast. This is day two.
And we have cookies, muffins. In fruits we have watermelon, papaya, and then I think we have dhokla. Mm-hmm. Boiled eggs. Wow, nice. यहाँ पे आपके cornflakes, chicken salami, sabudana vada, nice. Sheer kurma and palak roll. वाह, पालक रोल मैंने ब्रेकफास्ट में देखा नहीं है पहले। This is nice. And then we have idli and usual tea coffee stuff. All right, so this is the lift. Lift capacity four people. All right, ground floor. यहाँ पे मस्त डिज़ाइन है, एकदम इजिप्ट वाले लोग हैं इधर। अभी हम जा रहे हैं इंडोर गेम रूम देखने। ये आपका एग्जिट और आप यहाँ पे जाओगे, ये आता है इनका tunnel. They call this particular thing as tunnel. The way it is, I do not enjoy it. I am not claustrophobic but I am not sure, थोड़ा अजीब वियर्ड फीलिंग आ रहा है मुझे। <laughs> Alright, on the left hand side we have gymnasium. So this is gym. अभी शायद ओपन नहीं है, I forgot to ask them the timings, but anyways अभी यहाँ से indoor game arena and it's pretty huge. चलो देखते हैं। यहाँ पे है air hockey and then you have table tennis. ये वाला प्रोफेशनल वाला नहीं है, बनाया हुआ लग रहा है हाँ, but this looks actual sports वाला। दो pool table, you have a lot of sitting arrangement. ये पेंटिंग मुझे अच्छी लगी, मतलब इस गेम में मैं कभी नहीं जीता। <laughs> और ये है कुछ फ़ोटोज़, यहाँ पे पॉलिटिशियंस, सेलिब्रिटीज़ सब आके रह चुके हैं। तो ये है सारे फ़ोटोज़, नाइस। चलो अभी चलते हैं स्पा एरिया देखने। तो ये है एंट्रेंस और ब्यूटीफुल सनराइज़ हो चुका है, हल्की हल्की सी बारिश हो गई है। And this is their second tunnel. Entrance से यहाँ पे राइट हैंड साइड पे यहाँ पे लिखा है सेरेनिटी स्पा और सैलून।
And this is their second tunnel. Headroom है ही नहीं, like I can touch it, so it is actually a tunnel. <laughs> And this is their salon and this is their spa. अभी ये लॉक्ड रहेगा because it opens at ten o'clock, sorry nine o'clock. और ये काफ़ी बढ़िया है। हमने सर्विस ली कल स्पा की and it was very refreshing. और ये है इनका टेनिस कोर्ट। यहाँ पे मल्टीपल टेनिस कोर्ट्स है, वन टू I think नीचे एकदम नीचे भी है तीन, और ड्रोन से शायद दिखेगा और एक रहेगा तो। ऑल राइट, अभी हम देखते हैं इनका outdoor play room, I mean जो भी है बच्चों के लिए, वहाँ पे चल के जाते हैं और देखते हैं। यहाँ पे है बहुत सारे ऑप्शंस बच्चों के खेलने के लिए। My favourite is घसरगुंडी। <laughs> और ये कुछ इस तरह से है। If you have kids probably you wanna spend a lot of time here, they are not going to leave this place. Very nice. यहाँ पे झूला भी है बच्चों के लिए, ये शायद बड़े बच्चों के लिए होगा। ये वाला मस्त लगता है, दोनों पैर अंदर डाल दो और झुलाओ। <laughs> और एक तर, एक रोड नीचे की तरफ जाता है जहाँ पे है टेनिस कोर्ट। ये एक है यहाँ पे और वो एक है वहाँ पे नीचे। और यहाँ से ये ब्यूटीफुल व्यू। अभी हम जाएंगे इनके डेक पे जो कि काफ़ी खूबसूरत जगह है। ये है इनके डबल डेकर रूम्स, अगर आप देख पाओगे तो ये नीचे एक है और एक ऊपर की तरफ है। और ये है valley side rooms as well. इसके राइट पीछे है valley plus rooms. All right, so this is the deck area. यहाँ से ये फाउंटेन है, टेनिस कोर्ट है। तो ये है यहाँ का सबसे खूबसूरत area, deck area. I think ये लोग इसको फंक्शन के लिए यूज़ करते होंगे, the way it is setup, but it is nice. और यहाँ से माइंड ब्लोइंग व्यू दिखता है uninterrupted. <laughs> Look at that, isn't it beautiful? Superb.
So this is our checkout day and uh, let's see what we have today in the breakfast. Chocolate muffins. What is veg muffins? Okay. Then you have fruits. Today we have burji, okay, faluda and kheer. And if you want to order any style of eggs, then you can directly order. Also dosas and uttappas. And then they have put the disclaimer that these items would have the egg in it. Aloo paratha, dhokla. Yesterday also there was dhokla. और ये क्या है? Veg fingers, mini pizza. अरे वाह. Then you have pasta and moong pakoda. कल वाला palak pakoda was very nice. Then you have sambar, tea, और कल मैं मिस कर गया था. So we have pineapple juice and cold milk and strawberry juice. Yesterday there was lychee juice. Okay, तो हम यहाँ से आए और अभी यहाँ जाएंगे। ये थोड़ा नैरो पैसेज है। I mean I did not enjoy it that much <laughs> और स्पेशली येलो लाइट के साथ। Alright, so this is our room. Okay, तो शुरू करते हैं अपना रूम टूर। तो आपको मिलता है डिजिटल लॉक। तो ये है उसका कार्ड जो आप स्वाइप करोगे तो दरवाज़ा खुलता है, और ये इंसर्ट करोगे तो इलेक्ट्रिसिटी चालू होता है। ये जो सब देख रहे हो that is the problem with ये पर्टिकुलर प्रॉपर्टी, उसके ऊपर हम बाद में आते हैं। सो, ये है आपका डोर लॉकिंग सिस्टम और ये एक एक्स्ट्रा लॉकिंग सिस्टम। वार्डरोब बस इतना सही सेक्शन है, मैंने ऑलरेडी खोल के रखा है, स्लाइडिंग डोर है। तो यहाँ पे आप अपने कपड़े रख सकते हो, जूतों के लिए नीचे स्लाइड करके आप डाल सकते हो जूते। और यहाँ पे लॉकर सिस्टम भी है, तो ये कुछ इस तरह से बंद होगा। तो ये है आपका wardrobe. So this is your room. ये मैंने थोड़ा बंद करके रखा है ताकि आपको आइडिया आए कि रात में कितना इल्यूमिनेशन है। तो यहाँ पे आपके पास सिर्फ चार लाइट्स है, एक वो वहाँ पे, ये दूसरा, ये तीसरा और ये चौथा, that's it. और यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा लाइट्स वगैरह नहीं है, तो रात में इतना अच्छा इल्यूमिनेशन नहीं है, ब्राइट नहीं रहता रूम ज़्यादा। यहाँ पे आप देखोगे तो बेड काफ़ी बड़ा है। ये ऐसे वो डेकोरेट करके नहीं देते <laughs> या सजा के नहीं देते। ये मैंने अभी I mean room tour के लिए थोड़ा मैंने ठीक किया है। बेड काफ़ी अच्छा है, मतलब एकदम <laughs> एकदम सॉफ्ट है। ये बेड के पीछे का जो कुशनिंग है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है, डिज़ाइनर है एकदम। ये है आपका एक फ़ोटो पिकॉक का, यहाँ पे एक फ़ोटो। ये है एसी, एसी लगाने की नौबत बिल्कुल नहीं आई क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ठंडा था। और ये टेबल लैम्प्स अच्छे हैं, पर अगेन जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले डोर के यहाँ पे दिखाया था वैसे ही बीट्स एंड पीसेस है जो मतलब ओल्ड हो चुके हैं, ख़राब हो चुके हैं, उनको रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है। यहाँ पे है स्टोरेज, यहाँ पे भी है आपका एक स्टोरेज। और ये कुछ इस तरह से दिखता है रूम। यहाँ पे आपको मिलता है कॉम्प्लीमेंट्री टी मेकर वगैरह, वो सब सामान है यहाँ पे स्टैंडर्ड। यहाँ पे है आपका मेनू, इसको स्कैन करके आप देख सकते हो, लेकिन ये होटल का वेबसाइट खोलता है और वहाँ पे जाके आपको सब ढूंढना पड़ता है, तो it is of no use. आप डायरेक्ट फ़ोन करके ही पता कर सकते हो। दो कॉम्प्लीमेंट्री वाटर बॉटल जो आपको डेली मिलता है, जब हाउस कीपिंग आके रूम क्लीन करते हैं आपको दो बॉटल्स रख के चले जाते हैं, which is good. यहाँ पे ये मुझे कुछ समझ में नहीं आया। T V is huge, T V के ऊपर मैं बाद में आता हूँ क्योंकि मैंने कुछ रिव्यूज़ पढ़े थे, तो ये यहाँ पे क्यों है और ये यहाँ पे क्यों है पता नहीं, क्योंकि बेड से यहाँ से यहाँ पे देखने में मतलब परेशानी होती है। ये यहाँ पे होना चाहिए था और ये यहाँ पे होता तो शायद इससे ये थोड़ा मैच भी कर जाता और ये एज अ ड्रेसिंग टेबल भी यूज़ हो जाता। तो I don't know ये यहाँ पे क्यों है, बट जो भी है टीवी मतलब आपके पास टाटा स्काई भी है और it is a smart T V. Review में बहुत सारे लोगों ने लिखा था कि यहाँ पे मतलब दुनिया कहाँ का कहाँ गया है लेकिन इस होटल में स्मार्ट टीवी नहीं है वगैरह। Basically I don't care T V में स्मार्ट टीवी है कि नॉर्मल टीवी है, मैं इतना टीवी देखता नहीं हूँ, बट हाँ इसमें ये स्मार्ट टीवी है, यहाँ पे अमेज़न प्राइम और नेटफ्लिक्स वगैरह चलता है। यूट्यूब नहीं चल रहा था for some reason, I don't know why, but हाँ मतलब जो भी है वो चल रहा था। ये वाला जो है ये खोलने के बाद अंदर पैक किया हुआ है, तो ये कोई ऐसा मतलब एक्स्ट्रा रूम वगैरह नहीं है। I think ये जिस तरह से स्ट्रक्चर है होटल का, ये जॉइंट रूम होंगे बाजू वाला और ये, और इस, इसको सिंगल रूम कन्वर्ट करने के टाइम पे इसको कंसील कर दिया होगा। So this is of no use but this is I mean just there. ये वाला जो पर्दे का जो ये है ये काफ़ी पुराना स्टाइल है, अभी ऐसा कोई भी नहीं यूज़ करता। <laughs> ये nineteen nineties to early two thousands में यूज़ होता था, तो ये अभी तक वैसे ही है। आपके पास है छोटा सा डाइनिंग टेबल और सिटिंग अरेंजमेंट, कपड़े सुखाने के लिए I think वो टेबल है। बेसिक प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जगह है ही नहीं। एज़ you know मैं जब भी रूम का रिव्यू देता हूँ वहाँ पे मुझे रैक रहेगा तो काफ़ी अच्छा लगता है, but there is no rack at all to keep your luggage, that is a problem. So अभी देखो हमारे इतना सामान था, हमने कैसे कैसे तो अरेंज करके रखा है, वो ठीक नहीं लगा मुझे।
अदरवाइज़ रूम भी काफ़ी छोटा है कंपैरेटिवली। और दूसरी चीज़ है कि यहाँ पे मतलब ये स्टोन वॉल टाइप है, मैं इतना फ़ैन नहीं हूँ, Uh, मुझे प्लेन दीवार ज़्यादा अच्छी लगती है विद पेंट। तो ये मुझे ऐसे लग रहा है कि मैं किसी कैसल रूम में आया हूँ, but nothing to complain about. I mean it is just a personal choice. बाकी ये एस्थेटिक्स में अच्छा लुक दे रहा है रूम को, but I am not a fan of it. हाँ, बट शायद ये होटल का खर्चा बचाता होगा <laughs> पेंटिंग वगैरह का ज़रूरत नहीं है, बट या मेंटेनेंस में शायद लो कॉस्ट रहेगा, but this is how it is. यहाँ से आप बालकनी के लिए एंटर करते हो और बालकनी का रिव्यू मैंने अलग से रिकॉर्ड किया है, वो आप क्लिप देख सकते हो इस क्लिप के बाद। यहाँ पे लिखा है कि food served in restaurant only, but ऐसा नहीं है, in room dining is available. आपके पास है टोटल चार्जिंग सॉकेट्स वन, वहाँ पे है टू, that's it, दो चार्जिंग सॉकेट है। और अगर आप टीवी नहीं देख रहे हो then you can make use of these charging sockets as well. और अभी हम करते हैं बाथरूम का टूर या रिव्यू। तो ये है बाथरूम, ये ज़्यादा बड़ा बाथरूम नहीं है और यहाँ पे है इतनी सी ही स्पेस। बेस्ट पार्ट है कि यहाँ पे आपके पास है बाल्टी अवेलेबल <laughs> जो कि मुझे अच्छा लगता है। Hot and cold water available है और ये लोग आपको देते हैं I think conditioner, shampoo और बॉडी वॉश। एक बड़ा सा मिरर है सेंटर में which is good, soft light है which is also good, hair dryer दिया हुआ है उन्होंने। और ये तो हो गए plus points. Now talking about negative points, this is age old. मतलब बहुत सारे लोगों ने ट्रिप ट्रिप एडवाइज़र के रिव्यू में लिखा है कि बाथरूम नीड्स रिवैम्प, और वो I think बहुत ही सही लिखा है उन्होंने, क्योंकि इसको रिवैम्प की सच में ज़रूरत है। स्पेशली this fittings, ये लेट नाइन्टीज़ या अर्ली टू थाउजेंड्स के फिटिंग्स है और आप देखोगे तो ये थोड़ा सा you know shine भी चला गया है, रस्ट पकड़ा हुआ है टाइप से। और यहाँ पे एग्जॉस्ट नहीं है, I don't know whether this is exhaust और not, but थोड़ा और स्मेल रहता ही है यहाँ पे। इन्होंने बहुत सारे टॉवेल्स दिए हैं which is also good. कांच का वॉश बेसिन है, बट या ओवरऑल इस मतलब बाथरूम को या वॉशरूम को रिवैम्प की ज़रूरत है। जैसे ये soft light is good, but यहाँ पे देखो ये टूटा हुआ है, यहाँ से ये स्लाइड हो चुका है, पेंट निकला हुआ है, तो वो सब इनको ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो प्राइस चार्ज कर रहे हैं वो प्रीमियम प्राइस है और उस प्राइस में आजकल के जो नए होटल्स बने हुए हैं उनमें बाथरूम एकदम लग्जरियस रहते हैं। So this is one thing that they need to work upon. और बाकी तो सब कुछ तो कवर कर लिया। और ये जो बिट्स एंड पीसेस है, जैसे यहाँ पे देखो पेंट निकल गया है, अनइवन पेंट है, ये सब उनको ठीक करना पड़ेगा, that is one thing. Otherwise view तो ज़बरदस्त है, I think उसी का प्राइस है और ये जगह का प्राइस है। अदरवाइज़ रूम It's okay, it's up to you to जज। सो ये था रिव्यू और ये है आपके सामने ये पूरा room. That was about it. अभी बालकनी का रिव्यू देखते हैं।
तो ये है आपकी बालकनी, काफ़ी स्पेशियस है। यहाँ से वहाँ तक I think eight और नाइन फीट रहेगा। ये टेबल और दो चेयर होटल की तरफ से ही है एज ए सेटअप, और हमने कुछ इस तरह से अरेंज किया था ताकि हम हमारी चाय एंजॉय कर सके इस ब्यूटीफुल व्यू के साथ। तो ये है वो ब्यूटीफुल व्यू। तो ड्रोन शॉट्स में आपने देखा रहेगा कि बिल्डिंग का स्ट्रक्चर कैसे है। तो हमें जो रूम मिला है वो वेस्ट फेसिंग ही है, I mean the balcony is facing west, but हमें पार्शियल व्यू मिलता है रोड का, उसके बाद स्ट्रेट व्यू मिलता है वैली का, और पार्शियल व्यू मिलता है ढोम लेक का, या ढोम डैम बैक वाटर्स भी कहते हैं इसको, तो उसका व्यू मिलता है लेकिन पार्शियल। इनके अलग से रूम्स हैं जिनको ये लोग वैली प्लस बोलते हैं। तो वैली प्लस में क्या है कि आपको वो जो लेक है उसका स्ट्रेट व्यू है, मतलब बालकनी से, जैसे हमें अभी वैली दिख रही है या माउंटेन दिख रहे हैं, उनको वो लेक और वो दो माउंटेन्स दिखते हैं। तो वो वैली प्लस रूम्स एक्चुअली महंगे हैं बट व्यू के हिसाब से वर्थ है। तो अगर आपको चांस मिला तो I think you can explore that option. हम आए थे, आई I mean mean, हमें तो मेक माई ट्रिप पे वो ऑप्शन मिला नहीं क्योंकि हमने I think तीन चार दिन पहले बुकिंग की थी, तो रूम्स अवेलेबल नहीं थे। हम यहाँ पे आए, हमने पूछा अपग्रेड के लिए, लेकिन रूम्स अवेलेबल नहीं थे। तो नो वरीज, नेक्स्ट टाइम। ये भी व्यू काफ़ी अच्छा है, बट वो व्यू एकदम ज़बरदस्त रहता है। यहाँ पे होटल मिराया भी है, वहाँ पे हम लोग रुके हैं मल्टीपल टाइम्स। वहाँ से उस लेक का ज़बरदस्त व्यू दिखता है एकदम सेंटर में, मतलब आप रूम में बैठे हो और वो पूरा व्यू, स्पेशली the sunset, एकदम ज़बरदस्त दिखता है। तो yeah this is how it is.